क्या आप भी अपने बाइसेप का साइज बड़ा करना चाहते हैं? आप भी अपने डोलो शोलो को खुब बड़ा और चौड़ा दिखना चाहते हैं? तो आज का ये वीडियो देखिए, आज के वीडियो में आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगा और बहुत जल्दी आपका बाइसेप ग्रो हो जाएगा एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि बाइसेप अगर आप बना रहे हैं या किसी भी अगर अपने बॉड़ी पार्ट को आप ट्रेन करना चाहते हैं या आप उसको बड़ा दिखाना चाहते हैं एक चीज यहाँ पर सबसे इंपॉर्टन ध्यान रखने वाली है कि अगर आप रोज ट्रेन करेंगे अपने बाइसेप को तो वो कभी भी बड़े नहीं बन पाएंगे हमारी बॉड़ी बनती क्यों है हमारी बॉड़ी इसलिए बनती है कि जब हम एक्सेसाइज करते हैं तो हमारे जो मसल्स होते हैं मसल फाइवर होते हैं वो ब्रेक होते हैं उसके बाद जब उसे हम अराम देते हैं एक्सेसाइज करने के बाद उसे हम अराम देते हैं तो वो जो body part है वो heal होता है और जो हमारा damage हुआ body part है वो धीरे-धीरे heal करके उसको बड़ा muscles को बनाता है, बड़ी muscles बनती है तो माल लीजे अगर आज आपने bicep की exercise की है तो अगली बार bicep exercise करने से पहले minimum दो दिन का अंतराल, दो दिन का break दें ताकि आपकी body heal हो पाए उसके बाद में जैसे जैसे आप दीरे-धीरे समय देंगे आपकी body जरूर grow हो जाएगी, एक चीज का और ध्यान रखिएगा कि हमें करना क्या है, progressive overload करना है मतलब माल लीजे आप अगर आज 1 kg वजन उठा रहे हैं अपने bicep से, अपने arm से, तो आप कुछ हफतो बाद उस वजन को 1.5 kg कर दीजे, फिर कुछ समय बाद उसको 2 kg कर दीजे, अगर आप ये progressive overload नहीं करेंगे, तो आपकी body कभी भी नहीं बन पाएगी, आपका bicep कभी भी नहीं बन पाएगा, यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखने वाली है, कि इन सब चीजों के लिए आपको किसी भी gym जाने की जरूरत नहीं है, आप चाहें तो अपने घर में अपने body weight से ही इन exercises को कर सकते हैं, बहुत सारी exercises होती हैं, जिनको आप करके अपने घर में ही body ब उसको उठा के भी आप exercise घर में कर सकते हैं, एक चीज का बस ध्यान रखेगा, आराम देना बहुत जरूरी है, यह तो मैंने आपको technique बताई, और अगर आप अपने arms के size को बड़ा करना चाहते हैं, इसकी exercise जानना चाहते हैं, कि कौन सी exercise करनी चाहिए, तो इसके उपर मैं प के साथ में जो ध्यान रखने वाली बात है, वो यह है, कि आप अपने body को protein देते रहें, बहुत से लोग मुझे से कहेंगे, कि हमारे पास protein powder या supplement खरीदने के पैसे नहीं है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपके पास में जो घर में चीजें allowed हैं, जो आपको घर में खाने को मिल रहा है, आप उससे भी body बना सकते हैं, आपको बस यह सर्च कर रहा है, कि जो आप खाना खा रहा है, किस में कितना protein होता है, जैसे हम दाल खाते हैं, हमारी दाल में बहुत सारा protein होता है, हम दूद पीते हैं, दूद में काफी अच्छा protein होता है, तो ऐसा मत सूची कि अगर आप protein supplement नहीं ले रहे हैं तो आपकी body नहीं बनेगी आपकी body बिलकुल बनेगी जो जो tips मैंने आपको दिये हैं इन सभी tips को अपना ये आपकी body आपको दिखेगा कि एक महिने के अंदर में आपकी body में changes आएंगे और आपके जो bicep हैं उसका size बड़ा हो जाएगा अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को like करिएगा और इसी तरीके के body related, body exercise related, body building related या health related वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करिएगा